आजकल आप जब भी अपना trading अकाउंट खोलते हैं trading करने के लिए, सबसे पहले आप क्या देखते हैं? सबसे पहले आप देखते हैं एक नोटिफिकेशन, एक नोटिफिकेशन जो कि सेबी की तरफ से आती है, which says that 9 out of 10 traders trading in F and O, futures and option segment lose money. ये बातें, अ, एक हवा बन जाती हैं, you know, कि 95% people, 95% traders lose money, 97% traders lose money. तो आज, आज इस वीडियो में हम इस टॉपिक पे बात करना चाहेंगे कि what is, what is all this about failure, you know, why, why such a high rate of failure in, in trading. And I tell you that it's not just the case with trading, you know. ये कोई हैरानी की बात नहीं है, ये कोई नई बात नहीं है, ये कोई ऐसी बात नहीं है जिससे आप डिमोटिवेट हों। और यहाँ ना, इस पूरे वीडियो में आप देखेंगे कि जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं उठाना चाहूँगा वो होगा self-knowledge. self-knowledge मतलब खुद को जानना, self realization, self actualization, self-Perception. तो हम जब ये बात करते हैं कि 9 out of 10 traders lose money, 90%, 95% traders lose money, ऐसा क्यों है? आप जानते हैं ऐसा क्यों है? एक फैक्टर तो चलो ये है कि हाँ trading is Difficult, एक फैक्टर तो ये है, इस पे हमने बहुत बात की है कि trading is difficult because it looks easy. We have done an entire podcast on this, जहां पर हमने बात की डिजिटाइजेशन की, जहां हमने बात की कि क्योंकि anybody who doesn't know anything about trading takes a trade, the probability is 50%, right? So he can win. तो काफी डिटेल में बात की है, you can go and check out that podcast. That it's an illusion that trading looks easy, it looks like easy money. Trading is the is the most difficult money, right? एक बात तो ये हो गई कि trading is Difficult. दूसरी बात ये है, कोई Entry Barrier नहीं है। ध्यान से सोचना इस बात को, कोई भी with an internet connection, a little money in his account, a laptop और a phone can enter in this business. किसी तरह का कोई trading बैरियर, कोई Entry Barrier नहीं है। तो वो लोग भी घुस जाते हैं जो इसके लिए बने ही नहीं हैं। मैं यहां सीखने सिखाने की तो बातें नहीं कर रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि वो लोग जिन्होंने कुछ सीखा नहीं है, मैं ये कह रहा हूं वो लोग those who are not cut for it. You know, there is a difference between being cut for something. Those who are not even cut for it, even they enter trading, तो उनका क्या अंजाम होगा आगे जाके, क्या ये पहले ही दिन नहीं पता है? तो जब बाद में स्टैटिस्टिक्स आएंगे तो, तो हैरान क्यों होना। और लाइफ में ना, everything that is worth having, everything that offers you the greatest rewards, everything, जिस चीज़ के रिवॉर्ड बड़े होंगे, जिस चीज़ के, जिस चीज़ के रेपरकशंस ज़्यादा पॉजिटिव होंगे, बहुत पॉजिटिव होंगे, उस चीज़ में आप देखेंगे हमेशा failure rate is so high. But we don't talk about that, right? We only talk about trading because it looks fancy. Example दूं आपको एक, आज का नहीं, आज से नहीं, दसियों बीसियों तीसियों साल से आप ये स्टोरी सुनते होंगे कि न जाने कितने लोग मुंबई जाते हैं, बॉम्बे जाते हैं हीरो बनने के लिए। सुनते हैं ना आप ये स्टोरी? क्या होता है उनका? बन जाते हैं वो अमिताभ बच्चन, बन जाते हैं वो धर्मेंद्र, बन जाते हैं वो शाहरुख खान, बन जाते हैं वो सलमान खान। तो इवन अगर आप वहां भी failure rate देखेंगे, that would be 95%, 96, 97%, same है ना? क्यों? क्योंकि रिवॉर्ड बहुत बड़ा है। जब इतना बड़ा रिवॉर्ड होगा तो फिल्ट्रेशन बहुत हाई होगी, होनी ही है। और दूसरी बात ना, जब जो इनकमिंग क्राउड है वो अनफिल्टर्ड है। आपको पता है सबसे आसान काम क्या है दुनिया में? दुनिया में सबसे आसान काम है दूसरे को जज करना। दुनिया में सबसे मुश्किल काम है खुद को जज करना। सबसे मुश्किल काम है, क्योंकि ये सबसे मुश्किल काम है इसलिए बहुत कम लोग हैं जो खुद को जज करते हैं, जो खुद के प्रोज एंड कॉन्स, खुद की strengths and weaknesses, वो क्या बोलते हैं एमबीएज में, स्वॉट एनालिसिस, राइट, जो खुद का स्वॉट करते हैं। आपको ना एक थर्ड पार्टी पर्सपेक्टिव पे जाना पड़ता है जहां पर आप अपने आप से डिटैच होके अपनी वीकनेसेस लिख पाओ, उन पे सोच पाओ कि हाँ यार मेरे अंदर ये नहीं है, हाँ यार मैं ये नहीं कर सकता, या चलो ठीक है मैं पॉजिटिवली बोलता हूँ, कर तो कोई कुछ भी सकता है, बट ये ना इतना आसान नहीं होगा मेरे लिए, मुझे इसके लिए बहुत कुछ चेंज करना पड़ेगा अपने अंदर, ऐसे बोल लेते हैं। बट ये कितने लोग करते हैं ऐसा? नहीं करता कोई। तो क्या हुआ कि आप यूट्यूब खोलते हैं, ऐड आता है, you can you can become a master trader, क्या बोलते हैं वो, anybody can trade, you know. आपको पता है ये trading वाले, I am a teacher, right, I am not a YouTuber. ये डिफरेंस है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। ये जो यूट्यूबर्स हैं ये क्या बोलते हैं आपको, इनका फोकस पता है क्या है? इनका फोकस है रिटायर्ड पीपल, इनका फोकस है housewives, इनका फोकस है कॉलेज गोइंग किड्स। ये उनको अपने फोल्ड में लेना चाहते हैं कि you know you can make extra money, you can do this, you are a housewife, you can make more money than your husband, you know all that emotional points हैं बेसिकली, इमोशनल पॉइंट्स है ना। एक हाउस वाइफ जो है उसका सबसे बड़ा इमोशनल पॉइंट क्या है? मैं इसमें ना कोई फेमिनिज्म या इसमें कोई पैट्रियार्कल वो सब बातें नहीं कर रहा, मैं आपको जीवन की सच्चाई बता रहा हूँ। आप सब भारत देश में पले बड़े हो, आपको सबको पता है परिवारों में क्या होता है। तो एक आम परिवार में एक औरत को दबाया जाता है, फैक्ट है ये, आपको अच्छा लगे बुरा लगे फैक्ट है ये, हर किसी के घर का फैक्ट है ये। क्यों दबाया जाता है पता है आपको? सिर्फ और सिर्फ एक एस्पेक्ट है, वो है पैसा। जो पैसा लेके आता है वो अथॉरिटेटिव हो जाता है, ठीक है ना। तो हाउस वाइफ का एक पेन पॉइंट हो गया पैसा।
इतनी समझदारी नहीं है कि ये देख सकें कि एक्चुअली जो हाउस वाइफ का काम है, अगर उसके पैसे मिलने होते तो बहुत रिच होती, क्योंकि वो नेवर एंडिंग काम है। You know, managing a home, managing kids, managing everything, managing everybody's expectations is not a small thing. But क्योंकि वो थैंकलेस जॉब है, क्योंकि वो सेल पेलेस जॉब है, तो कोई वैल्यू नहीं है। अब अचानक कोई यूट्यूब पे आता है जो बोलता है कि housewives can make money. आप समझ रहे हो आप, आप किस पॉइंट को हिट कर रहे हो? आप उस पॉइंट को हिट कर रहे हो जहां पर कोई मोस्ट वल्नरेबल है। ऐसे ही खेलते हैं ये लोग, है ना। तो ऐसा करने से क्या होता है कि वो सारा क्राउड जिसके पास थोड़े से सेविंग्स हैं, थोड़े से पैसे हैं, इंटरनेट है, फ़ोन, लैपटॉप है, उनको लगता है यार ये एक छोटा सा वर्कशॉप कर लेता हूँ, एक छोटी सी ट्रेनिंग ले लेता हूँ, कुछ भी एक वीडियो देख लेता हूँ, and I will become a trader. यार रोज़ के हज़ार रुपये भी आ जाएँ तो काफ़ी है। ये सब सोचें बन जाती हैं अचानक, you know, then then you start multiplying, रोज़ के हज़ार मतलब महीने के इतने, मतलब साल के इतने, मतलब पाँच साल में इतना। क्या है ये? This is this is sheer stupidity, no. मैं ऐसे अपने कितने स्टूडेंट्स को देखता हूँ, कभी बीस हज़ार रुपये कमा लिया मान लो किसी दिन में, वो मुझे पता है वो आके इतना खुश होकर यूफोरिक होकर मुझे बताता है, मैं उसको बोलता हूँ यार यहाँ ही रुक जा, क्योंकि वो तो मुझे पता है वो एक साल की कैलकुलेशन कर चुका है। अगर मैं एवरेज महीने के बीस हज़ार, साल दिन के बीस हज़ार कर लूँ, महीने के पाँच लाख हो जाएंगे, साल के इतने हो जाएंगे। ऐसा होता है क्या? तो पॉइंट ये है कि एक्सपेक्टेशंस टू स्टार्ट विद ही गलत हैं। अनफिल्टर्ड क्राउड एंटर कर रहा है क्योंकि Entry Barrier नहीं है, वन, और क्योंकि एक बहुत बड़ी आर्मी खड़ी है यूट्यूबर्स की, स्नेक ऑयल सेल्समैन की, आपको एंटाइस करने के लिए कि आपको लगता है मैं भी कर सकता हूँ, कोई भी कर सकता है, you know. But आप मुझे ये बताओ, जब मेजोरिटी क्राउड ये है, समझना ध्यान से, तो इस पे हैरानी क्यों है कि 95% पीपल lose money? समझे आप, इसमें हैरानी क्यों है? ये कोई हैरानी की बात नहीं है, ये तो पहले दिन से ही, शुरू से ही पता है, क्योंकि सीरियस होके कौन आया था। आज भी अगर आप देखोगे वर्क स्पेस में, आपके वर्क प्लेस में, ऑफिस में क्या बात होती है, अरे यार ये स्टॉक रह गया। उस दिन मैं ना, मैं अपनी बेटी के स्कूल गया हुआ था, मुझे एकदम ये बात याद आई, तो I was waiting for for her, तो मैं बाहर खड़ा था, वहाँ काफ़ी सारे पेरेंट्स खड़े थे, तो there were two men, they were talking among each other and they were saying कि वो कहता है यार, यार कल तूने जो स्टॉक बताया था वो तो भाग गया यार, मुझे चांस नहीं मिला एंट्री करने का। And I was thinking, I wanted to tell them that this is wrong, you know, this is wrong. My point is कि वो कहीं से कोई टिप्स ले रहे होंगे, कहीं से कोई किसी ने बताया होगा ये स्टॉक वो स्टॉक, ये पर्सपेक्टिव ही गलत है पूरा। आप क्या, क्या मतलब क्या कर रहे हो यार? ये एक बहुत बड़ा बिजनेस है, उसमें बहुत मेजर मेजर स्टडीज हैं। हमने बात की है ये फंडामेंटल Analysis, टेक्निकल Analysis, इसके बारे में भी कुछ नहीं पता है, और यू आर टॉकिंग अबाउट ये स्टॉक भाग गया, ये स्टॉक चल गया। यार ये क्या लैंग्वेज है? डर लगता है मेरे को, you know. But मैं ना पहले I wanted to correct them, but now I don't, क्योंकि They might feel like यार अरे तुम्हें क्या पता यार, एंड then हाँ ऑब्वियसली हमें क्या पता है। मेरा कहने का इतना सा मत-, मतलब है कि ये जो <clears throat> आजकल ना मुझे अभी पीछे मुझे कि-, मुझसे किसी एक स्टूडेंट ने पूछा कि सर ये जो 95% traders lose money, इस, इसके बारे में आपका क्या कहना है? मैंने उसको बोला कि नहीं नहीं, 95% budding cricketers never make it to IPL, ये कहना है मेरा इसके बारे में। तो इसमें क्या नई बात है, हर प्रोफेशन में होता है। हर प्रोफेशन मतलब एक 15,000, 20,000, 25,000, 30,000, 50,000 की जॉब में नहीं होगा शायद। क्यों? अगेन जैसे मैंने बोला, ऐसा कोई भी प्रोफेशन जो आपको लाइफ टाइम फ्रीडम दे सकता है, जो आपको लाइफ बियॉन्ड ड्रीम्स दे सकता है, इंडिपेंडेंस दे सकता है, बड़े रिवॉर्ड्स दे सकता है, वो प्रोफेशन हमेशा बहुत सारी स्किल्स डिमांड करेगा। ये है सवाल। आप वो स्किल लेके आओगे नहीं, क्योंकि ये तो फैक्ट है ना यार, ये तो फैक्ट है। सारे के सारे कैसे greatest guitarist on the planet बन जाएंगे? आप समझ रहे हो मेरी बात? एक एवरेज कंपनी में you can be a manager, you can be an average manager, even as a manager you can be average and survive, you can be an average engineer and survive, you can be an average photographer and survive, you can not be an average trader and survive. You have to be very very good at it. ये है मेरे, मेरी, मेरा पॉइंट। आप जब trading में आ रहे हो, आपको ये पता होगा ना, लाइफ में अपने अंदर देखा होगा ना कि यार बचपन से how am I, am I very good at things, you know, और have I been average about everything, मेरी सोच की लिमिटेशंस क्या हैं, मैं कितना डीप जा सकता हूँ, मेरी स्पीड कितनी है सोच की, मेरे रिफ्लेक्सेस क्या हैं, मेरा इमोशनल बैलेंस क्या है, पता है ना आपको। इन सब बातों को नकार के, नकार के आप trading में आते हो। फिर आप कहते हो कि यार how 95% traders lose money. तो जैसे मैंने आपको फिल्मों का एग्जाम्पल दिया, आपने ना, आप सिर्फ, आप सिर्फ, अ, फ्रंट देखते हो, फ्रंट इन द सेंस ये देखा कि what a life Amitabh Bachchan is living, what a life Shahrukh Khan is living, you know, celebrity hood है उनका, फेम है, पैसा है, पावर है। ये देख के आपने एंट्री लेनी चाहिए। ना जाने कितने लोग बॉम्बे जाते हैं, छोटे-छोटे अपार्टमेंट्स में, छोटे-छोटे कमरों में आठ-आठ दस-दस लोग एक साथ रहते हैं, यही करते हैं ना। क्या होता है इवेंचुअली लाइफ खराब करते हैं अपनी, क्योंकि पहले दिन से ही स्किल और एक्सपेक्टेशन में बहुत बड़ा डिस्कनेक्ट है। ये समझना पड़ेगा। ऐसे लोग भी हैं जिनके पास बहुत स्किल है, वो भी नहीं पहुंच पाते, मानता हूं, मगर ऐसे लोग ज्यादा हैं जिनके पास कोई स्किल नहीं है और नहीं पहुंच पाते। इस बिजनेस के, इवन मूवी बिजनेस के, अगर आप बैकग्राउंड में जाओगे तो आप देखोगे क्या ये इतना आसान है, क्या आप कर लोगे? सोच के देखो आप, आपके घर में लड़ाई हुई है, आपके घर में आज सुबह आज आप अपनी बीवी से लड़के आए हो, अभी ये कॉमेडी सीन है, कर लोगे आप? समझ रहे हो आप? आपको अपनी पर्सनैलिटी के कितने कितने पार्ट करने पड़ते हैं। ये बटन दबाया और मैं कॉम-, कॉमिक हो गया, ये बटन दबाया और मैं सैड हो गया, ये बटन दबाया और मैं you know गुस्सा हो गया।
I was seeing a shooting on YouTube, I don't know कौन सी मूवी थी, it was some Shahrukh Khan movie, I don't know Baadshah थी या डुप्लीकेट थी। उसमें एक सीन था जहां पर शाहरुख खान को भाग के आना था और वो भाग के कूद के किसी के ऊपर गिरा, देन उठा, किसी और से बंदूक छीनी, यू नो ऑल दैट। ये, ये सीन एक, एक मिनट का सीन होगा, ये पूरी पिक्चर में कोई बहुत रेलेवेंट सीन नहीं है, मगर शूटिंग तो करनी है ना, इसकी भी शूटिंग तो करनी है। तो क्या हो रहा है, हो ये रहा है कि, अ, सीन शूट हो रहा है, पहले शाहरुख खान का फेस हुआ, फेस डन हुआ, बाल डन हुए, ये सब हुआ, एक्शन बोला डायरेक्टर ने, वो भाग के आया, रास्ते में स्लिप हो गया, दोबारा चलो पीछे, दोबारा फेस हुआ, दोबारा हेयर हुए, दोबारा makeup and all that. Now again वो भाग के आया, अब वो कूदने लगा जिस बंदे के ऊपर, वो पहले ही गिर गया कूदने से पहले, दोबारा रीटेक, दोबारा चलो, दोबारा मेकअप, दोबारा फेस, दोबारा हेयर, अब भाग के आओ। आप समझ रहे हो, चालीस बार रीटेक हो गए एक ऐसे सीन के लिए जो इंपॉर्टेंट ही नहीं है। ये वर्क स्पिरिट है आपके अंदर। मैं उनकी बात कर रहा हूं जो हीरो बनने आते हैं, idea of hero, you know. तो भाई क्यों नहीं होगा failure rate, होगा ही ना। आप सिविल सर्विसेज ले लो, IAS, आईपीएस, कितने बच्चे दिल्ली में, ये मुखर्जी नगर और इस तरह के इलाकों में, सिविल लाइंस, इन जगहों पर कोचिंग ले रहे हैं, कमरे लेके रहते हैं। आप मुझे बताओ क्या failure rate है? आपको पता है failure rate क्यों है? क्या failure rate सिर्फ इसलिए है क्योंकि, अ, IAS का एग्जाम मुश्किल है? One part, but major part ये है, आपने अपने आप को misjudge किया है कि आपको ये पता नहीं है कि आप ये कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। सारी जिंदगी नर्सरी क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास तक, आगे कॉलेज तक, आप एक एवरेज, बिलो एवरेज स्टूडेंट रहे हो, ठीक है। आपको अचानक क्यों लगता है आप एक ऐसे एग्जाम में इंडिया के टॉप रैंक्स में आओगे? मैं डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूं, मैं फैक्ट्स पोर कर रहा हूं। Countless kids they misjudge themselves. आपको पता है ये misjudge करने में एक तो उनकी अपनी डिजायर, क्योंकि वो सोचते हैं IAS मीन्स पावर, दूसरा कोचिंग सेंटर्स का की सिडक्शन, क्योंकि वो भी यही बोलते हैं एनीबडी कैन डू इट। ये जो दोनों का मिक्स मैच है ना, खिचड़ी बनती है, ये कॉकटेल है। ये कॉकटेल नशा करती है, और ये ऐसा नशा करती है कि आपको लगता है कि यार मैं कर लूंगा। इवेंचुअली पता है क्या होता है आपको, आप अपने पाँच छः साल खराब करते हो जिंदगी के। यही हो रहा है भैया, फैक्ट तो यही है। मैं क्रिकेट, cricketer बनने को मना नहीं कर रहा हूं, मैं ट्रेडर बनने को मना नहीं कर रहा हूं, IAS बनने को मना नहीं कर रहा हूं, movie star बनने को मना नहीं कर रहा हूं, बट मैं ये बोल रहा हूं 90% लोग जो इसमें घुसते हैं वो इसके लिए कटआउट ही नहीं होते हैं। उनको पता होता है, शायद इस सच से, इस सच को का सामना नहीं करना चाहते। तो ये जो पूरी बात है ना कि why 95% people lose money, I think it's a very simple thing. 95% people who, who want to become movie stars don't become movie stars. 95% of people who want to become cricketers don't become cricketers. 95% people who want to become IAS officers don't become IAS officers. Similarly, 95% people who want to become traders do not become traders. As simple as that. It all starts with self-perception.
थोड़ा रुक के, थोड़ा समझ के, मैंने आपको बहुत समझा दिया है कि trading एज अ बिजनेस की रिक्वायरमेंट क्या है, किस लेवल पर आपको self analysis, सेल्फ कंट्रोल, है ना, सोच की डेप्थ, किस लेवल तक जाना है सोच में, क्लैरिटी सोच की, सेग्रीगेशन करने की, की स्पिरिट, किस लेवल तक आपको ये सब चाहिए, ये सब समझा दिया मैंने आपको। अब थोड़ा सा तो आप एक कहते हैं ना वो आत्म अवलोकन, self-analysis करो कि जहां पर आपको ये समझ आए कि हाँ यार ये, ये मैं नहीं कर सकता, यू नो, हर कोई सब कुछ तो नहीं कर सकता ना। ये मैं कैसे कह दूं आपको खुश करने के लिए कि कोई भी कुछ भी कर सकता है? नहीं कर सकता यार, नहीं कर सकता, हर कोई सब कुछ नहीं कर सकता। तो थोड़ा सा एक बार सच्चाई के धरातल पर आओ और इस बात को समझो। और अगर ऐसा हो गया ना और सिलेक्टेड लोग ही खुद को समझ के आने लगे, तो आप देखोगे failure rate 95% नहीं रहेगा, क्योंकि फिर तो वो शुरू में ही फिल्टर हो गया ना, ठीक तरह के लोग आ रहे हैं। तो आई होप मैं अपना मैसेज कन्वे कर पाया हूं इस वीडियो में। पूरा आइडिया ये है कि इस बात से ना तो खुश होने की नीड है ना दुखी होने की नीड है। अल्टीमेटली जो सही लोग हैं वो आगे चले ही जाएंगे, जो कटआउट नहीं है वो हट ही जाएंगे। Statistics 95, 96, 97, 80, 50, they do not matter. This is the idea. I hope आपको इस टॉक से कुछ समझने को, कुछ सीखने को मिला, एटलीस्ट एक स्पार्क मिली जो आपको सोचने पर तो मजबूर करेगी। I leave you with this. Thank you.